नमस्कार आप सभी का, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel Bhukal Sir पर। डियर स्टूडेंट, हम ट्वेल्थ क्लास के अंदर इलेक्ट्रोस्टैटिक का सेकंड चैप्टर स्टडी कर रहे थे, जिसमें हमने इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस और कैपेसिटर की टोटल एनर्जी जो है हमने डिस्कस की थी। और डियर स्टूडेंट, आज हम क्या स्टडी करने वाले हैं वो मैं आप लोगों को थोड़ा सा ब्रीफ में बता देता हूं। हम पढ़ेंगे आज dielectrics and their polarization. Actual में तो दोनों टर्म जो मैंने यहाँ दोनों वर्ड यूज किए हैं, डायलैक्ट्रिक एंड पोलराइजेशन, दोनों के बारे में अभी हमें कोई नॉलेज नहीं है, तो इसके बारे में सीखेंगे सबसे पहले। तो, तो क्या चीज़ हम यहाँ डिस्कस करेंगे, सबसे पहले समझेंगे कि डायलैक्ट्रिक होता क्या है, उसके टाइप क्या है और वो किस तरीके का बिहेवियर देता है। डिफरेंट टाइप्स के जो डायलैक्ट्रिक्स हैं वो इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर किस तरीके का बिहेवियर देते हैं, ठीक है। और इसी तरीके से हम उसके बाद में सीखेंगे कि पोलराइजेशन टर्म का क्या मतलब है और किसी भी डायलैक्ट्रिक को पोलराइज कैसे किया जाता है। और जो आज का हमारा लास्ट टॉपिक रहेगा जिसमें हम एक छोटा सा डेरिवेशन करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है, कई कंपटीशन एग्जाम्स में वो वहां से क्वेश्चन उठ जाता है। Relation between the dielectric constant and electrical susceptibility. तो डियर स्टूडेंट, ज्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। सबसे पहले हम समझ लेते हैं डायलैक्ट्रिक्स क्या होता है। देखिए, डायलैक्ट्रिक्स एक टाइप का इंसुलेटर ही है, पहले समझ लीजिए। डायलैक्ट्रिक एक टाइप का क्या है, इंसुलेटर है। लेकिन ये इंसुलेटर है किस तरीके का, ये चार्ज को कभी भी कंडक्ट नहीं करता, चार्ज को अपने अंदर से ट्रांसफर नहीं कर सकता जिस तरीके से कंडक्टर करते हैं। फिर ये कंडक्टर से अलग है इसी वजह से। लेकिन ये क्या है खास बात इसके अंदर कि ये इलेक्ट्रिक चार्ज को अपने अंदर से ट्रांसफर नहीं कर रहा, तो फिर क्या कर रहा है, ये इलेक्ट्रिक चार्ज को क्या करता है, परमिट करता है, सो that कि वो एक दूसरे के ऊपर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स एग्जर्ट कर सके, ठीक है। यानी हम इसको पोलराइज कर सकते हैं अगर हम चार्जेस की, इनके अंदर जो चार्ज होते हैं उनको अगर हम थोड़ा सा क्या कर देते हैं, डिस्प्लेस कर देते हैं, ठीक है, उनकी पोजीशन से उनको अगर हम डिस्प्लेस कर देते हैं किसी भी मेथड से, तो वो क्या हो जाते हैं, पोलराइज हो जाते हैं। इस तरीके के मटेरियल्स क्या कहलाते हैं, डायलैक्ट्रिक्स। सो मैंने यहां डिफाइन भी कुछ ऐसे ही किया है, these are the insulators which can transfer the effect of electric field but they can not transfer the electric charge through them, ठीक है, ये चीज याद रहे। The dielectric permits the charge to exert electrostatic force on one another. एक दूसरे के ऊपर ये क्या करते हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स एग्जर्ट कर सकते हैं।
और these can be polarized through small localized displacement of charge. यानी हम अगर चार्ज इनके अंदर जो प्रेजेंट चार्ज होते हैं अगर उनको हम डिस्प्लेस कर सकते हैं उनकी लोकलाइज पोजीशन से, तो वो क्या करते हैं, पोलराइज हो जा कर देते हैं डायलैक्ट्रिक्स को। एग्जाम्पल के तौर पे हम glass, wax, water, air, rubber, plastic, ये सब चीज जो है हमारे डायलैक्ट्रिक्स के अंदर आती है। मैं थोड़ा सा डिफरेंस और बताना चाहूंगा डायलैक्ट्रिक्स और हमारा जो कंडक्टर होता है उनके बीच। तो याद रहे, अगर हमारा कोई डायलैक्ट्रिक्स है, ये एक एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर रखते हैं तो क्या होगा, और अगर हम कंडक्टर को एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर रखेंगे तो क्या होगा। ये सपोज करो मेरे पास एक डायलैक्ट्रिक है और इसको मैंने एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर रख दिया। यहां सपोज करो पॉजिटिव चार्ज है इस प्लेट के ऊपर और ये नेगेटिव चार्ज है, ठीक है। ये अगर कंडक्टर है, ये अगर कंडक्टर है तो इसके अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड जो है क्या होगा, जीरो होगा। इसके अंदर जो इंड्यूस इलेक्ट्रिक फील्ड है वो क्या होगा, जीरो होगा, ये याद रहे, ठीक है। क्योंकि जो यहां external electric field E naught है यहां इक्वल है, ठीक है, यानी E naught is equals to E induced, ठीक है। ये चीज दिमाग में रहे आपके। तो ये जो इंड्यूस इलेक्ट्रिक फील्ड है, यानी ये क्या करेगा, डायलैक्ट्रिक के अंदर से जो न्यूट्रल होता है तो ये पॉजिटिव प्लेट क्या करेगी, इसमें से नेगेटिव चार्ज को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगी, यहाँ नेगेटिव चार्ज होती है पॉजिटिव चार्ज को अट्रैक्ट करेगी, तो अंदर भी पॉजिटिव से नेगेटिव डायरेक्शन में, यानी अपोजिट जो एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड है उसके ठीक अपोजिट डायरेक्शन में एक इलेक्ट्रिक फील्ड सेटअप हो जाता है, जिसको हम इंड्यूस इलेक्ट्रिक फील्ड बोलेंगे। तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड हमेशा कंडक्टर के अंदर एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड के इक्वल ही होगा, इसीलिए अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है, जीरो होता है, ठीक है। बात करते हैं हमारे डायलैक्ट्रिक की। अगर इसी जगह पे मैंने इसी फील्ड के अंदर सपोज करो एक डायलैक्ट्रिक को प्लेस कर दिया, अगर मैं डायलैक्ट्रिक को प्लेस करता हूं एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर, एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड हमारा ई नोट है और इसमें जो है ये जो डायलैक्ट्रिक है इसके अंदर अपोजिट डायरेक्शन में एक इंड्यूस ईएमएफ जनरेट हो जाएगा, लेकिन इसकी वैल्यू किसी भी हालत में जीरो नहीं होगी, ठीक है। इसमें जो इंड्यूस इलेक्ट्रिक फील्ड है उसकी वैल्यू जीरो नहीं होगी। हम यहां ये कह सकते हैं कि इंड्यूस इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो less than external electric field होगा, ये चीज याद रहे, ठीक है। तो I think ये आप लोगों को क्लियर भी हुआ होगा। और अगर आपको मेरा पहले वाला लेक्चर जो है जिसमें हमने स्टार्टिंग में स्टडी किया था चार्जिंग बाय इंडक्शन, तो वहां पे मैंने डायलैक्ट्रिक के बारे में थोड़ा कुछ बताया भी था। जो डायलैक्ट्रिक्स होते हैं कंडक्टर के अंदर एक खास बात है, जो चार्ज इंड्यूस होता है, induced charge, induce charge Q dash is equal to Q के इक्वल होता है। ये अगर क्यू है इस प्लेट के ऊपर चार्ज, तो इसमें जो क्यू डैश इंड्यूस होगा, इंड्यूस चार्ज, वो बिल्कुल इक्वल अमाउंट में होता है। लेकिन अगर हम यहां पे बात करें इंड्यूस चार्ज की, इंड्यूस्ड चार्ज, ठीक है, क्यू डैश। ये क्यू डैश कितना होता है, ये होता हमारा Q into one minus one by dielectric constant K, ठीक है, ये यूनिटलेस कांस्टेंट होता है dielectric constant के, तो इसकी वैल्यू ये होती है। और हमेशा इसमें डायलेक्ट्रिक के अंदर Q dash is always less than Q magnitude में, ठीक है, ये चीज होती है। तो ये चीज हम पहले पढ़ चुके हैं, तो जिन्होंने अभी तक वो लेक्चर नहीं देखा तो मेरे बिल्कुल स्टार्टिंग के जो लेक्चर है ट्वेल्थ के प्लेलिस्ट में अगर आप जाओगे तो वहाँ पे स्टार्टिंग के फर्स्ट या सेकंड लेक्चर के अंदर मैंने चार्जिंग बाय इंडक्शन समझा रखा है, वहाँ पे आप लोगों को ये टॉपिक मिल जाएगा। तो I hope ये आप, आप लोगों को क्लियर भी हुआ होगा। अब हम बात करते हैं कि जो हमारे डायलेक्ट्रिक्स होते हैं उनके टाइप कौन से कौन से हैं, ठीक है। तो जैसे मान लिया कि डायलेक्ट्रिक के मेनली दो टाइप हम पढ़ते होते हैं, types of dielectric, types of dielectric. First है पोलर, सेकंड वन है non polar. So dear student, polar dielectric और नॉन पोलर डायलेक्ट्रिक में हम डिफरेंस भी समझ लेते हैं। देखिए, पोलर डायलेक्ट्रिक हम किसको कह रहे हैं, ऐसा डायलेक्ट्रिक जो पोल बनाता हो, जिसमें अगर याद, आपको याद है डायपोल, तो इसमें डायपोल बनते हैं, मतलब इंडिविजुअल मॉलिक्यूल जो होता है पोलर डायलेक्ट्रिक का, उसमें पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज के बीच में गैप होता है। यानी ये कह सकते हैं a type of molecule in which the centre of mass of positive charge does not coincide with the centre of mass of negative charge. यानी इसमें क्या होता है कि जो पॉजिटिव चार्ज है और नेगेटिव चार्ज है उनके बीच में गैप होता है, वो एक दूसरे से कोइंसाइड किए हुए नहीं होते हैं। जबकि नॉन पोलर डायलेक्ट्रिक जो पोल नहीं बनाते, यानी पोल नहीं बनाएँगे, कहने का मतलब उसमें डायपोल मोमेंट जीरो होगा, ठीक है, इंडिविजुअल मॉलिक्यूल का। तो उसमें हम ये कह सकते हैं कि उनका जो centre of mass of positive charge है वो कोइंसाइड किया हुआ होता है नेगेटिव चार्ज के साथ में, ठीक है। A molecule in which the centre of mass of positive charge, positive charge coincide with the centre of mass of negative charge. Clear है? तो ये एक्चुअल में इनकी डेफिनेशन भी कह सकते हैं। कुछ और चीज समझते हैं, इनके एग्जाम्पल समझते हैं। पोलर मॉलिक्यूल के जो एग्जाम्पल है उसमें आप लिख सकते हो एच सी एल हो गया, एन एच थ्री हो गया, सी ओ हो गया, एटसेट्रा, ठीक है। यानी इसमें जो है पोल बनेगा, positive H positive C L negative, ठीक है, इस तरीके से। यहां पे हम एग्जाम्पल अगर लें तो जिसमें ये कह सकते हैं कि पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज एक दूसरे के साथ क्या होगा, कोइंसाइड किया हुआ होगा। तो ऐसे मॉलिक्यूल कौन से होते हैं जिसमें हम ये कह सकते हैं एच टू हो गया, hydrogen gas, nitrogen gas, oxygen gas, carbon dioxide etcetera, ये आ जाएंगे। ये हमारे हैं नॉन पोलर डायइलेक्ट्रिक्स के एग्जाम्पल। ठीक है, आप लोगों को I think ये समझ आ रहा होगा। डियर स्टूडेंट, अगर मेरा चैनल आप लोगों को समझ आ रहा है, समझ आने का मतलब है कि जो भी मैं यहाँ पे वीडियो लेक्चर डालता हूँ आप लोगों को क्लियर समझ में आते हैं, जो मैं पढ़ा रहा हूँ आपको अच्छे से समझ आ रहा है, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को खुद भी सब्सक्राइब कर, कर लीजिए अगर नहीं किया है तो, और अपने फ्रेंड्स को, जितने भी लोग हैं जो नेट यूज़ करते हैं उनको मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। मैं ये बात बोलता जरूर हूँ, लेकिन कोई कोई समझता है इस बात को। मैं सीरियसली इस चीज़ को बोल रहा हूँ कि जितने ज़्यादा सब्सक्रिप्शन बढ़ेंगे मैं उतना ही अच्छा पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूँ। अब हर एक स्टूडेंट अगर अपनी तरफ से सिर्फ पाँच या दस बच्चों को या पाँच या दस लोगों को सब्सक्राइब मेरा चैनल करवा देंगे तो उसी से मेरा चैनल काफ़ी ग्रो कर जाएगा। अब कोशिश तो मैं अपनी तरफ से कर रहा हूँ, बोल देता हूँ, लेकिन आप अपनी तरफ से कोशिश नहीं करते। बोला कि कोई बात नहीं, मैं नहीं कर रहा तो और कर देंगे। आपकी खुद की रिस्पॉन्सिबिलिटी समझिए। तो डियर स्टूडेंट, नेक्स्ट चलते हैं और इसमें डिफरेंस क्या है। अगर मैं पोलर डायइलेक्ट्रिक को इंडिविजुअल मॉलिक्यूल का डायपोल मोमेंट कहूं, the dipole moment of individual molecule, individual molecule without external field is non-zero। ठीक है, जो हमारा डायपोल है इसमें कुछ ना कुछ वैल्यू होगी, उसकी जीरो वैल्यू नहीं हो सकती पोलर डायइलेक्ट्रिक अगर है तो। विदाउट एक्सटर्नल फील्ड भी वो कुछ ना कुछ डायपोल मोमेंट शो करता है इंडिविजुअल मॉलिक्यूल। जबकि यहां पे हम अगर बात करें तो यहां डायपोल मोमेंट क्या होगा, जीरो होगा, क्योंकि उसमें आप लोगों को डायपोल मोमेंट की डेफिनेशन भी याद है। डायपोल मोमेंट क्या होता था, product of charge and gap between the equal and unlike charge, equal and opposite charges. ठीक है, तो वो जो गैप है वो यहाँ है नहीं, क्योंकि पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज क्या है, कोइंसाइड किए हुए हैं, तो उनके बीच का गैप है नहीं, तो डायपोल मोमेंट क्या होगा, विदाउट एक्सटर्नल फील्ड जीरो। ठीक है, the dipole moment of individual molecule without external field, clear है। तो यहां पे जो स्मॉल पी से मैं रिप्रेजेंट कर देता हूं डायपोल मोमेंट, वो क्या होगा, जीरो होगा, और यहां पे जो डायपोल मोमेंट है small p is non zero. ठीक है, ये पॉइंट मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा आपको। <clears throat> अगर इनकी शेप देखें, शेप का मतलब यहां मैंने कोई फील्ड अप्लाई नहीं कर रखा, Without field, without field अगर हम इनको देखेंगे तो इसकी शेप जो है कुछ ऐसी होंगी, ठीक है, ओवल शेप होती है, but they are not aligned, ठीक है, दे आर नॉट अलाइंड, कोई भी डायरेक्शन हो सकती है, इस तरीके से आप बना सकते हो इनको, ठीक है, क्योंकि यहाँ एक्सटर्नल फील्ड जो है वो क्या है, जीरो है, एक्सटर्नल फील्ड हमने जीरो कंसीडर किया है, तो डायपोल तो है, इंडिविजुअल मॉलिक्यूल का डायपोल मोमेंट है, लेकिन नेट, नेट डायपोल मोमेंट क्या होगा, net dipole moment, net dipole moment capital P is equal to हो गया जीरो, क्योंकि सारे मॉलिक्यूल्स का जो डायपोल मोमेंट है, नेट डायपोल मोमेंट क्या शो करेगा, जीरो, क्योंकि इसमें जो पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज है इंडिविजुअल मॉलिक्यूल का तो शो हो रहा है, बट उनकी पर्टिकुलर डायरेक्शन अगर आप देखोगे तो वो कहीं कहीं है, ठीक है, कोई किस तरफ है, कोई किसी तरफ है, तो इसी वजह से जो नेट डायपोल मोमेंट है वो जीरो होता है इस केस में, ठीक है। ये आप लोगों को मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा। यहाँ कोई फील्ड मैंने अप्लाई नहीं किया तो ये एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में अलाइंड नहीं है। और अगर हम यहां पे बात करें विदाउट एक्सटर्नल फील्ड, तो इनकी शेप कैसी होगी, विदाउट एक्सटर्नल फील्ड अगर हम इनको देखेंगे तो यहां कैसी होगी इनकी शेप। अब ये फील्ड मैंने अप्लाई नहीं किया है, यानी इलेक्ट्रिक फील्ड जो है जीरो है, यहां पे भी इलेक्ट्रिक फील्ड कितना था, जीरो था। अब इनकी शेप जो है स्फेरिकल होती है, ठीक है, जो पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज एक दूसरे से कोइंसाइड किया हुआ है। और वहां आपने देखा था कि पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज के बीच में क्या था, गैप था। एक्सटर्नल फील्ड जीरो है यहां, और नेट डायपोल मोमेंट भी जीरो होगा। नेट डायपोल मोमेंट वो भी क्या होगा, जीरो होगा, capital P is equal to zero. Small P भी जीरो है, और इंडिविजुअल मॉलिक्यूल का तो मैं स्मॉल पी से रिप्रेजेंट कर रहा हूं, वो भी जीरो है। यहां पे इंडिविजुअल मॉलिक्यूल का डायपोल मोमेंट जीरो नहीं था, ठीक है। अब हम एक्सटर्नल फील्ड अप्लाई करते हैं विद एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड, ठीक है, विद एक्सटर्नल फील्ड, यानी ई हमारा अब जो है नॉन जीरो है। तो जैसे ही मैं फील्ड अप्लाई करूंगा, ये जित जो आपको नजर आ रहे थे जितना भी हमारे मॉलिक्यूल्स थे उनके एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में अलाइन नहीं थे, अब यहाँ क्या हो जाएंगे, वो सारे के सारे पर्टिकुलर डायरेक्शन में अलाइन हो जाएंगे, ठीक है। यानी इनकी ओवल शेप तो रहेगी ही, लेकिन अब इनकी क्या है, एक अलाइनमेंट हो गई, ठीक है। अगर यहाँ पॉजिटिव है और यहाँ नेगेटिव है, फील्ड आपने अप्लाई किया एक्सटर्नल, तो पॉजिटिव की तरफ तो नेगेटिव होगा हर एक मॉलिक्यूल का, ठीक है, और नेगेटिव प्लेट की तरफ पॉजिटिव चार्ज हो जाएगा। अब इससे हुआ क्या, जो डायपोल मोमेंट इंडिविजुअल मॉलिक्यूल का आपस में कैंसिल हो रहा था, नेट डायपोल मोमेंट जो जीरो आया था, अब वो नेट डायपोल मोमेंट क्या होगा, जीरो नहीं होगा। इंडिविजुअल मॉलिक्यूल का स्मॉल पी तो क्या था, नॉन जीरो है, यहां पे भी है, और जो नेट डायपोल मोमेंट है, net dipole moment capital P से मैं रिप्रेजेंट कर देता हूं उसको, वो भी अब नॉन जीरो हो गया, ठीक है। मॉलिक्यूल की शेप क्या है यहाँ पे, ओवल शेप है। कैसी है, oval shape, shaped molecule without field, without field, बिना फील्ड के भी ये ओवल शेप के होते हैं। फील्ड अप्लाई करने के बाद तो वैसे ही ओवल शेप रहेंगे, ठीक है। अच्छा, यहां पे हम अगर बात करें इसमें, इसमें क्या हो रहा है, with external field, with external field. अब एक्सटर्नल फील्ड मैंने कह दिया कि कुछ नॉन जीरो अप्लाई किया। अब ऐसा करने पे होगा क्या, देखो बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि पहले कैसी शेप थी इनकी, without external field spherical shape के थे। अब यहां पे क्या होगा, ये स्फेरिकल शेप जो है, आपने मॉलिक्यूल को यहां रख दिया फील्ड के अंदर, तो मॉलिक्यूल के अंदर नेट चार्ज जीरो था, नो डाउट, पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज एक दूसरे के साथ क्या किए हुए थे, कोइंसाइड किए हुए थे। लेकिन एक्सटर्नल फील्ड में रखेंगे तो वो पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज एक दूसरे से क्या होंगे, दूर दूर भागेंगे, ठीक है। एक्सटर्नल फील्ड जो है उनको डिस्प्लेस करवाएगा, उनके बीच में गैप प्रोड्यूस करेगा, ठीक है। इसी को हम बोलते हैं पोलराइजेशन, इस प्रोसेस को बोलते हैं पोलराइजेशन। मतलब जो स्फेरिकल शेप थी वो धीरे धीरे ओवल शेप में कन्वर्ट होना शुरू हो जाएगी, मतलब कुछ ऐसा ही फिगर होगा, ठीक है। पॉजिटिव है तो इधर नेगेटिव होगा इन सब का। क्यों हुआ आपको समझ आ गया होगा। इस मॉलिक्यूल के अंदर जो नेगेटिव चार्ज है उसको ये प्लेट अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगी और पॉजिटिव को वो नेगेटिव प्लेट अट्रैक्ट करेगी। क्लियर है? तो इस तरीके से अब यहां पे इंडिविजुअल मॉलिक्यूल का, अब देखोगे यहां इंडिविजुअल मॉलिक्यूल का जो डायपोल मोमेंट है स्मॉल पी, वो नॉन जीरो हो गया। पहले जीरो था जब विदाउट एक्सटर्नल फील्ड, लेकिन अब नॉन जीरो हो गया। और नेट डायपोल मोमेंट वो भी नॉन जीरो होगा। Net dipole moment capital P is also non zero. और विदाउट एक्सटर्नल फील्ड इनकी शेप कैसी थी, स्फेरिकल शेप, ठीक है।
molecules are of spherical shape without external field. तो देखिए बच्चे, मैंने आप लोगों को जो पोलर और नॉन पोलर डायलैक्ट्रिक है उनको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया, बेसिक से जाकर के एक्सप्लेन किया है। I hope आपको समझ आया होगा। फील्ड में वो कैसी प्रॉपर्टी शो करते हैं, विदाउट फील्ड कैसे प्रॉपर्टी शो करते हैं, इंडिविजुअल मॉलिक्यूल का डायपोल मोमेंट होगा कि नहीं होगा, ये सारी चीज आपको यहाँ पे क्लियर हो जाती है। अगर आप ध्यान से देखोगे, मैंने यहाँ पे एक कंसेप्ट बताया था पोलराइजेशन, ठीक है। Dielectric polarization का मतलब होता है जैसे ही हम मॉलिक्यूल को, चाहे वो पोलर हो नॉन पोलर हो, अगर आपका पोलर मॉलिक्यूल है तो इसके इंडिविजुअल मॉलिक्यूल का डायपोल मोमेंट नॉन जीरो था नो डाउट, लेकिन जैसे ही हम उसको फील्ड के अंदर रखेंगे तो वो पर्टिकुलर डायरेक्शन में अलाइन हो जाएंगे और जो उनका नेट डायपोल मोमेंट है वो अब नॉन जीरो हो जाएगा। यहाँ पे स्फेरिकल शेप के थे, नेट डायपोल मोमेंट भी जीरो था, इंडिविजुअल मॉलिक्यूल का डायपोल मोमेंट भी जीरो था। तो हमने जैसे ही इसको फील्ड के अंदर रखा तो ये क्या करेंगे, स्फेरिकल शेप से ओवल शेप गेन करना शुरू कर देते हैं, ठीक है। तो अब जो ओवल शेप गेन किया तो इंडिविजुअल मॉलिक्यूल का डायपोल मोमेंट नॉन जीरो हो गया और टोटल डायपोल मोमेंट जो है, नेट डायपोल मोमेंट, वो भी नॉन जीरो हो गया, ठीक है। ये डिपेंड करता है कि आपने फील्ड कितना स्ट्रॉन्ग अप्लाई किया है। अगर फील्ड बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग करते चले जाओगे, इंक्रीज करते चले जाओगे, तो ये क्या होगा, पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज के बीच में स्पेस बढ़ता चला जाएगा। अल्टीमेटली एक स्टेज ऐसी आएगी कि ये पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज एक दूसरे से क्या हो जाएंगे, स्प्लिट अप हो जाएंगे, टूट जाएंगे, ठीक है। तो बिन ये मॉलिक्यूल को स्प्लिट अप होने से ठीक पहले तक इसने मैक्सिमम कितना इलेक्ट्रिक फील्ड बियर किया, वो dielectric strength कहलाती है, ठीक है। वो क्या कहलाती है, dielectric strength. यानी dielectric strength से हमारा मतलब क्या है कि maximum electric field that can be bear by the dielectric without the breaking of molecule. यानी मॉलिक्यूल के टूटने से पहले ठीक उसने कितना मैक्सिमम इलेक्ट्रिक फील्ड जो है बियर किया, वो उसकी क्या होती है, dielectric strength होती है। तो I think आपको ये अच्छे से क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं हम। देखिए अब हम डिस्कस करने वाले हैं पोलराइजेशन ऑफ डायलैक्ट्रिक, या जिसको हम कह सकते हैं dielectric polarization. वैसे तो मैंने आप लोगों को पहले बता दिया, फिर भी इसको मैं दोबारा से बता देता हूँ। ये एक किस्म से डायलैक्ट्रिक की प्रॉपर्टी होती है कि वो क्या करता है, नेट डायपोल मोमेंट शो करना शुरू कर देता है जब भी हम उसको एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर अगर रखते हैं। तो इसी प्रॉपर्टी को हम क्या नाम देते हैं, dielectric polarization, ठीक है। सो डिफाइन भी मैंने वैसे ही किया है, the property of dielectric in which they develop a net dipole moment in the presence of external electric field is called dielectric polarization. और इसको कभी-कभी हम इस तरीके से भी डिफाइन कर सकते हैं कि dipole moment per unit volume, यानी dipole moment per unit volume अगर है तो उसके मैग्नीट्यूड को हम कह सकते हैं पोलराइजेशन डेंसिटी, ठीक है। हम उसको कह सकते हैं dipole moment per unit volume अगर है तो उसको क्या नाम दे सकते हैं, पोलराइजेशन डेंसिटी, ठीक है।
तो यहाँ पर यूनिट वॉल्यूम में देख रहे हैं, हमारे पास जो डायलेक्ट्रिक है तो उसके कितने मॉलिक्यूल, मतलब वॉल्यूम की बात जा रही है, कितने मॉलिक्यूल जो है पोलराइज हुए हैं, ठीक है। I hope ये आपको क्लियर हुआ होगा। अब देखिए पोलराइजेशन डेंसिटी हम और कैसे निकालेंगे। हमारे पास में सरफेस चार्ज डेंसिटी क्या होती है, चार्ज अपॉन एरिया। तो चार्ज कौन सा लेंगे, अगर मेरे पास में ये डायलेक्ट्रिक है और इसको मैंने दो प्लेट्स के बीच में रख रखा है जहां से हम इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करेंगे, इन प्लेट का एरिया ए है और डायलेक्ट्रिक का जो विड्थ है वो हमने डी ले लिया है। तो इसमें क्यूपी अमाउंट में चार्ज इंड्यूस हो गया, let's suppose. So charge induce यानी induce charge divide by area क्या होता है, सरफेस चार्ज डेंसिटी, हम पढ़ते आ रहे हैं। लेकिन पोलराइजेशन डेंसिटी को हमने कैसे डिफाइन किया, dipole moment per unit volume. तो हम इसको समझते हैं, dipole moment per unit volume जब लेंगे तो ये किसके बराबर आता है, देखते हैं। P equals to dipole moment कितना पड़ा आपने, जो चार्ज इंड्यूस हुआ है क्यूपी, यानी charge one of the charge, यहाँ पॉजिटिव चार्ज अगर मैंने लिया या नेगेटिव, तो इसमें इंड्यूस नेगेटिव चार्ज होगा और इसमें इंड्यूस पॉजिटिव चार्ज होगा, ठीक है। तो इसकी जो मैग्नीट्यूड है क्यूपी हो गया और इनके बीच का गैप क्या है, डी है। तो ये तो हो गया dipole moment, charge into gap between the opposite charges, ये आप पढ़ चुके हैं डायपोल मोमेंट। और डिवाइड बाय वॉल्यूम, वॉल्यूम कितना होगा, ये डायलेक्ट्रिक है इसका वॉल्यूम कितना होगा, विड्थ ये है डी और एरिया क्या है A, so A into D, so D से डी कैंसिल हुआ, क्यूपी अपॉन ए, और क्यूपी अपॉन ए अभी हमने स्टडी किया है वो क्या था, surface charge density. So surface charge density से हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं किसको, dielectric polarization को। ये चीज इंपॉर्टेंट है हमारी, यानी P is equals to sigma P, यानी dielectric polarization is equals to किसके है, सरफेस चार्ज डेंसिटी के इक्वल है। तो I think ये आपको क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट समझते हैं electrical susceptibility का कंसेप्ट और फिर relation हम between the K and electrical susceptibility. So next topic में हम डिस्कस कर लेते हैं electrical susceptibility. देखिए electrical susceptibility को समझने से पहले मैं आप लोगों को क्लियर कर देता हूं कि हमारे पास ये एक डायलेक्ट्रिक है, ठीक है। ये एक डायलेक्ट्रिक आप लोगों को नजर आ रहा होगा जिसके अंदर मैंने एक एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर रख रखा है ई नोट। ई नोट जो है हमारा एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड है और इसके अंदर मैंने इस डायलेक्ट्रिक स्लैब को रख दिया। तो इसके अंदर एक इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिक फील्ड होगा ईपी, और आपको पता है कि ईपी हमेशा ई नोट से लेस होता है। तो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा, E equals to E naught minus EP, E naught minus EP. तो ये नेट इलेक्ट्रिक फील्ड है, इसके ऊपर एक्ट कर रहा है। अब electrical susceptibility से हमारा क्या मतलब है, देखिए electrical susceptibility किसी भी डायलेक्ट्रिक की एक ऐसी प्रॉपर्टी है जो हमें यह बताएगी कि वो डायलेक्ट्रिक कितना इजीली पोलराइज्ड हो सकता है। समझ आ गया होगा, मतलब how easily a dielectric material can be polarised, और पोलराइज्ड का मतलब आप समझ चुके हो। तो जैसे हम इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर जैसे ही रखेंगे उसको, तो वो कितना इजीली पोलराइज हो जाता है, ये मेजर करता है electrical susceptibility. ये सिंबल चाई का है, सी एच आई चाई, ठीक है। तो ये सिंबल जो है हमारा आप लोगों को समझ में आ गया इसकी क्या इंपॉर्टेंस है। और दूसरे तरीके से हम इसको और डिफाइन कर सकते हैं। जैसे मैंने कहा कि dielectric polarization जो है, अब मैंने आपको बताया कि पोलराइज कितना इजीली हो जाता है, तो पोलराइजेशन किस पे डिपेंड कर रहा है, जो इसके ऊपर नेट इलेक्ट्रिक फील्ड लग रहा है उस पर। तो यानी dielectric polarisation is directly proportional to net electric field.
और इस डायरेक्टली प्रोपोर्शनलिटी साइन को रिप्लेस करने के लिए यहाँ पे आ गया एप्सिलॉन not and चाई। अब आप सोचोगे कि दो यहाँ पे कांस्टेंट क्यों लिए, ये तो देखिए मीडियम की प्रॉपर्टी है एप्सिलॉन not, ठीक है। और ये जो चाई है ये क्या है, एक डायमेंशनलेस कांस्टेंट है। ये डायमेंशनलेस रहे इसके लिए हमने ये एप्सिलॉन not यहां प्लेस करना पड़ा। I think आपको क्लियर हो गया होगा, दो यहां पे कांस्टेंट लिए हैं। सो चाई is equals to आ जाएगा P upon epsilon naught into E, और ये ई क्या है, net electric field which is E naught minus E P. So psi जो है, चाई जो होता है हमारा डायमेंशनलेस है, ठीक है। I think ये आपको क्लियर हो गया होगा। तो मैं इसको, इसके बेस पे electrical susceptibility की एक और डेफिनेशन आपको बता देता हूं। सो सेकंड डेफिनेशन इसकी क्या बनेगी, जैसे आप लोगों ने अभी स्टडी किया है कि चाई is equals to क्या था हमारा, P upon epsilon naught E. तो इसी के बेस पे हमने ये डेफिनेशन बनाई, the ratio of polarization to epsilon times the electric field is called electric susceptibility. यानी रेशियो, पोलराइजेशन का रेशियो किसके साथ, हमने इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ ई नॉट टाइम्स। तो इसको भी हम डिफाइन कर सकते हैं, इसको भी हम कह सकते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड, इलेक्ट्रिक susceptibility को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। वैसे क्या काम आता है वो मैंने बिल्कुल पहले ही लाइन में बता दिया कि ये मेजर करता है कि कोई मटेरियल, कोई डायलैक्ट्रिक कितना इजीली पोलराइज होता है। नेक्स्ट, अभी मैं एक इंपॉर्टेंट छोटा सा ही relation है जो टू मार्क्स में बहुत बार बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है और कंपटीशन एग्जाम में भी आ जाता है इसी बेस्ड क्वेश्चन, तो वो बता देता हूं। Relation between dielectric constant and electrical susceptibility. तो electrical susceptibility और dielectric constant के के बारे में हम समझ लेते हैं। आप लोगों को याद होगा के जो है dielectric constant क्या होता है, ये dielectric constant इसके बारे में बता देता हूं, पहले भी पढ़ चुके हैं। dielectric constant के ये यूनिटलेस होता है और ये किसका रेशियो होता है, हम इसको रेशियो लिख सकते हैं electric field, net electric field, electric field in vacuum to the net electric field भी कह सकते हैं, या आप इसको इलेक्ट्रिकल परमिटिविटी, इलेक्ट्रिकल परमिटिविटी में अगर हम बात करें तो इसको कैसे लिखेंगे, एप्सिलॉन ओवर एप्सिलॉन नोट, ऐसे भी डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है। So it is the ratio of electrical permittivity of any medium to the electrical permittivity of free space, ऐसे डिफाइन कर सकते हैं। और अगर इस टर्म में जाएंगे तो अभी आपको पता है कि इसकी वैल्यू क्या है, ई नॉट डिवाइड बाय, इसको मैंने अभी बताया था E naught minus E P, induce electric field, इन्हीं का डिफरेंस। तो ये हमारा dielectric constant है। चाहिए आपको पता है, अभी बताया है। तो नेट इलेक्ट्रिक फील्ड कितना है ये आपको पता है, net electric field, net electric field जो मैंने अभी आपको बताया, net electric field E is equals to हो जाएगा ई नॉट माइनस ई पी, बार बार पढ़ रहे हैं। और अभी एक चीज हमें पता है, वो क्या कि ई पी किसके बराबर है, EP हमारा किसके बराबर है? EP is equals to sigma P divide by epsilon naught. अब आप सोचो ये कहाँ से आया? दो पैरेलल प्लेट्स जब हमने स्टडी की थी, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, उनके बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होता है? सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन, ठीक है, या सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नोट तब लिखेंगे जब इनके बीच में वैक्यूम, तो एप्सिलॉन लिखा है मैंने, तो यहाँ मैंने लिखा है EP upon epsilon naught. I think ये क्लियर हो गया होगा। और सिग्मा पी किसके बराबर है? सिग्मा पी हमारा किसके इक्वल आया था? Dielectric polarization के कैपिटल पी के इक्वल आया था, तो capital P divide by epsilon naught आ गया। अब ये वैल्यू हम इस अबो इक्वेशन में रख लेते हैं। So E is equals to E naught minus E P, यानी पी अपॉन एप्सिलॉन नोट आ जाएगा। और पी की वैल्यू अभी आप पढ़ के आए हो, पी किसके बराबर है? E is equals to E naught minus P, P है हमारा एप्सिलॉन नोट चाई ई, ठीक है, और divide by epsilon naught. So epsilon naught से एप्सिलॉन नोट कैंसिल, क्योंकि आपने पढ़ लिया था कि पी हमारा जो है, पी रिप्रेजेंट करता है एप्सिलॉन नोट चाई ई को, नेट इलेक्ट्रिक फील्ड, ठीक है। तो अभी आप यहाँ से ये चीज क्लियर हो गई है तो आगे चलते हैं हम। इस टर्म को मैं उठा के अब इधर ले जाता हूं, हमारे पास बच जाएगा E naught is equals to आ जाएगा, ये उधर जाके प्लस हो गया ई प्लस चाई ई, और इसको भी हम ऐसे लिख सकते हैं E naught is equals to E common आ गया यहां से और वन प्लस चाई, और नेक्स्ट में हम इसको लिखेंगे E naught divide by E is equals to आ जाएगा वन प्लस चाई, ठीक है। और ये रेशियो किसके इक्वल है ये पता है हमें, as capital K is equals to, मैंने पहले ही बता दिया था कि E naught divide by E को रिप्रेजेंट करता है ये। तो यहाँ हो गया हमारा dielectric constant K is equals to one plus chi, ये रिक्वायर्ड relation है, this is the required relation. Okay, तो आई थिंक ये आपको क्लियर हो गया होगा। अगर आपको electrical susceptibility की वैल्यू पता है किसी डायलेक्ट्रिक की, तो उसके dielectric constant निकाला जा सकता है, उसमें वन ऐड कर दीजिए सिंपली, ठीक है। अगर dielectric constant की वैल्यू आपको पता है और electrical susceptibility उसकी कैलकुलेट करना चाह रहे हो तो माइनस वन कर दीजिए। तो ये relation है, इस पे कई बार क्वेश्चन इसी पे ही आ जाता है बस। तो आज के लेक्चर में इतना ही काफ़ी है। आज के लेक्चर में छोटी छोटी टर्म हमने काफ़ी सारी स्टडी की है, इसको डिटेल में दोबारा से अच्छे से समझना बुक की हेल्प से, ठीक है, और नोट्स प्रॉपर बना लेना। अगर माय डियर स्टूडेंट मेरा लेक्चर आपको पसंद आ रहा है तो लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिए, कमेंट कीजिए। लेक्चर देखने के बाद में जरूरी है कि आप मेरी वीडियो पे कमेंट जरूर डालें, मुझे भी पता चले कितने लोग देख रहे हैं, कितना उस लेक्चर का फ़ायदा उठा पा रहे हैं, ठीक है। और अपने जितने भी फ्रेंड्स हैं उनको भी कहें कि सब्सक्राइब कर ले, जो भी नेट यूज़र हैं उनको कहिए कि मेरा चैनल सब्सक्राइब करे। आपकी मॉरल ड्यूटी समझिए इसको, ये आप ही का चैनल है, ग्रो करेगा तो आपको फ़ायदा होगा। Thank you and have nice day. और आज के जो मैंने पढ़ाया इसका pdf लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you, good luck.